सकता है RLV का फ्यूचर, ये भी हो सकता है RLV का फ्यूचर, और ये हो सकता है RLV का किलर जो इस प्रोग्राम को एंड कर देगा, जो ISRO का ही फैमिली मेंबर है। इस वीडियो के टॉप लेवल पे तीन पार्ट्स होंगे, एक होगा करंट प्लान, फिर फ्यूचर प्लान और फिर RLV का जो किलर है उसके बारे में बात करेंगे। करंट प्लान पे आते हैं, ये कॉन्क्रीट प्लान है, मतलब ये फॉर श्योर होगा। RLV के चार फेजेस है इस केस में, जो है हेक्स, लेक्स, रेक्स और स्पेक्स। हेक्स मतलब हाइपरसोनिक री एंट्री एक्सपेरिमेंट जो 2016 में हो चुका है ऑलरेडी। यहाँ पे उन्होंने एक विंग्ड ऑर्बिटर जो करीब 6.5 मीटर्स लंबा था उसे फ्लाई किया और एक वर्चुअल रनवे में लैंड किया बे ऑफ बंगाल में, और वो फिर डिस्ट्रॉय हो गया। ये जानबूझ के किया गया था। उसके बाद आता है लेक्स यानी लैंडिंग एक्सपेरिमेंट, जिसमें एक RLV व्हीकल को जो थोड़ा छोटा है, 6.5 मीटर नहीं था, थोड़ा छोटा था, उसे एक चिनुक हेलीकॉप्टर लेके गया ऊपर 4.5 किलोमीटर ऊपर और फिर ड्रॉप किया। आप देख सकते हो इनिशियली ये जस्ट नीचे पॉइंट करके जस्ट ड्रॉप होते जाता है। ये एयरक्राफ्ट टिपिकली करते हैं अपने वेलोसिटी गेन करने के लिए, स्पीड गेन करने के लिए, और फिर वो पिच अप करेंगे ताकि वो हॉरिजॉन्टली मूव हो। ये आप यूजुअली देखोगे स्टॉल्ड एयरक्राफ्ट वगैरह भी करते हैं स्टेबिलिटी और स्पीड गेन करने के लिए। ये चीज बहुत फास्ट लैंड हुई 350 किलोमीटर पर आवर से। ये इसलिए था क्योंकि सोमनाथ सर अपने पोस्ट इवेंट प्रेजेंटेशन में, सोमनाथ सर जो चेयरमैन, उन्होंने कहा कि ये इसलिए था ताकि जब वो फ्यूचर ऑर्बिटल एंट्री करे तो उसके कंडीशन सिमुलेट कर पाए। एक और इंटरेस्टिंग चीज आप देखोगे, इस हेलीकॉप्टर के ऊपर जहाँ पे RLV लगे उसके ऊपर कोई विंग्स दिख रहा है। ये इसलिए ताकि जब हेलीकॉप्टर आगे जा रहा है तो ये जो RLV है वो सीधा स्ट्रेट रहे, स्टेबल रहे, क्योंकि अगर ये घूमने वगैरह लगा तो और प्रॉब्लम्स आएंगी। अब मुझे ये टेस्ट डन कह सकते हैं कि नहीं पता नहीं, क्योंकि अगेन सोमनाथ सर ने वो इंटरव्यू में कहा था कि वो और भी टेस्ट करना चाहते हैं और भी दूसरे डायनामिक्स और अलग कंडीशंस में इसके। तो हाँ, और बाय the way आप जो बॉटम लेफ्ट में नंबर्स आते हुए देख रहे हो वो सोर्सेज है। अगर आपको कोई भी मेरा क्लेम का सोर्स चाहिए और पढ़ना है तो आप ये नंबर फॉलो करो, डिस्क्रिप्शन में आपको और इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। उसके बाद आता है रेक्स यानी री एंट्री एक्सपेरिमेंट। इस केस में एक RLV विंग्ड ऑर्बिटर जो थोड़ा बड़ा होगा, 6.5 मीटर नहीं होगा। मैंने आ, ये जो उसका स्केल है वो निकालने ट्राई किया ब्लेंडर में, करीब 11 मीटर 10 मीटर के आसपास आता है, एग्जैक्टली श्योर नहीं है। सोमनाथ सर ने कहा 1.6 मीटर 1.6 टाइम्स होगा लेक्स वाले मॉडल से। इसे एक GSLV mark two derived vehicle के ऊपर फ्लाई किया जाएगा। इसे अब ऑर्बिट भेजेंगे या सब ऑर्बिट वो श्योर नहीं है। और इस पूरे व्हीकल को वो नाम कह रहे हैं ORV यानी ऑर्बिटल री एंट्री व्हीकल। तो उस केस में वो शायद पेलोड वगैरह कर दे डिप्लॉय। एक और चीज आप नोटिस करोगे, मैं इसे विंग्ड ऑर्बिटर कह रहा हूँ ना कि स्पेस शटल, क्योंकि स्पेस शटल जो है ना वो एक नासा टर्म है, उनके उनके एक स्पेसक्राफ्ट का टर्म है। और स्पेस शटल वाले प्रॉब्लम्स इसमें भी है। देखो अगर आप ये फोटो देखोगे रेक्स का जिसमें वो पेलोड बे दिखा रहा है, पेलोड बे जो है वो इतना सा है, इतने सारे टैंक्स वगैरह स्पेस खा जा रहे हैं पीछे से। ये एक प्रॉब्लम है शटल बेस्ड ऑर्बिटर्स का। इस केस में भी ये टैंक जो है वो एकदम बड़े मैनूवर्स करने के लिए नहीं है, ये बस ऑर्बिटल मैनूवर्स और जब वापस आना है तो उसे जो डी ऑर्बिट मैनूवर करना है उसके लिए है। स्पेस शटल का भी सेम प्रॉब्लम था, उसके ऊपर जो तीन बड़े इंजन्स थे वो स्पेस शटल में फ्यूल था उससे नहीं लेते थे, वो जो कोर था स्पेस शटल का उससे फ्यूल निकाल के फिर वहां पंप होता था। और जब वो ऑर्बिट पहुंचता था तो उसके ऊपर छोटे दो पॉड्स थे जिसमें थोड़ा फ्यूल और ऑक्सीडाइजर था इन ऑर्बिट मैनूवर्स और री एंट्री के लिए। तो ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये पॉइंट आगे आएगा कि स्पेस शटल बेस्ड डिजाइन का प्रॉब्लम क्या है। और लास्ट होगा इस फेज में वो है स्पेक्स, यानी स्क्रैम जेट प्रोपल्शन एक्सपेरिमेंट, जिसमें ISRO अपना एक व्हीकल जिसका नाम है हवा, जिसका फुल फॉर्म होता है hypersonic air breathing vehicle with integrated structure, इसे फ्लाई करेगी। देखो ये जो है ना, इसमें एक स्क्रैम जेट है। अब ये स्क्रैम जेट्स काफी cool kind of jet engine है क्योंकि इसमें कोई मूविंग पार्ट्स नहीं है। इसका जो मेन कंबशन वाला पार्ट है उसमें कुछ भी हिलता मूव नहीं होता है। अगर आप ये देखो डायग्राम पर, हवा अंदर आती है, कंप्रेस होता है, और आपको पता है जहां हवा कंप्रेस होता है वो गर्म भी होती है, और अगर इस केस में गर्म हवा में आप फ्यूल स्प्रे कर दोगे तो फिर आग लगेगी और पीछे से एक्सपांड होते जाएगा। ISRO ऑलरेडी एक स्क्रैम जेट को टेस्ट कर चुका है 2016 में, तभी हाइड्रोजन यूज किया था उन्होंने। हवा के केस में वो रॉकेट ग्रेड केरोसिन यूज करेंगे, जिसे ISRO इसरोसिन कहता है, तो ज्यादा एनर्जी डेंस और ज्यादा कैरी कर पाएगा। आपने अब तक एक नोटिस कर ही लिया होगा कि ये जो तीन आ, चार चीजें मैंने बोले उसका स्ट्रेटेजिक साइड का भी बहुत यूज है। स्क्रैम जेट्स, रैम जेट्स, ये सब हाइपरसोनिक सुपरसोनिक मिसाइल्स में यूज होते हैं। ऑर्बिटल री एंट्री वगैरह मिसाइल्स की होती है आईसीबीएम्स की। तो हाँ, मैं थोड़ा आपको फोर शेडो कर रहा हूँ आगे के लिए। अभी आते हैं यूजेस के ऊपर। देखो इसके मेन तीन यूजेस होंगे इस करंट अवतार में इसके, वो है सिविलियन, स्ट्रेटेजिक और एक्सपेरिमेंटल। सिविलियन यूज मतलब सैटेलाइट्स वगैरह डिप्लॉय करना, वो तो आपने कंसिडर किया ही होगा, पर जैसे मैंने दिखाया आपको उसका पेलोड भी छोटा है और वो GSLV मार्क टू इस्तेमाल करता है लॉन्च होने के लिए, जो बाय एनी चांस कोई सस्ती व्हीकल है नहीं, उसका एक लॉन्च ही 380 करोड़ में होता है, बिल्कुल कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है। प्लस इस केस में शायद अगर वो क्रायो निकाल दे, एक स्टेज कम कर दे GSLV के केस में, बस फर्स्ट स्टेज सेकंड स्टेज रखे, तो शायद कॉस्ट थोड़ा कम हो, बट अगेन कितना ही कम होगा। तो ये जो कॉस्ट इफेक्टिवनेस स्पेसएक्स किलर के चर्चे चल रहे हैं न्यूज में, वो सेंस नहीं करते to be honest. Strategic use शायद ही इसका सबसे प्राइमरी और सबसे इंपॉर्टेंट यूज यूज आपने देखा होगा आ, वो अमेरिका का famous X thirty seven space plane जो बोइंग ने बनाया और यूएस मिलिट्री फ्लाई करती है। बाय the way अगर उससे कंपेयर करें तो हमारा रेक्स जो होगा वो दो तीन मीटर ज्यादा लंबा होगा इससे, एक्स थर्टी सेवन से। एक्स थर्टी सेवन की खासियत यह है कि वो एक काफी इंटरेस्टिंग ऑर्बिट में है। वो जब सबसे लोएस्ट पॉइंट पे होता है वो थोड़ा एटमॉस्फेयर हिट करता है, जिसकी वजह से उसका ऑर्बिट हमेशा चेंज होता है। ऐसे वे में चेंज होता है कि आप प्रिडिक्ट नहीं कर पाते हो। तो ये स्पाई कैपेबिलिटीज के हिसाब से काफी अच्छा है क्योंकि आपकी जो एनिमी आप प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहे आपका सैटेलाइट अगले कब होगा, कहाँ होगा। उसके बजाय इसके ऊपर हम काफी सारे चीजें टेस्ट कर सकते हैं, जैसे अगर अपने डिफेंस को फ्यूचर सैटेलाइट्स के लिए कोई स्पेसिफिक टेक्नोलॉजी टेस्ट करनी है जो वो श्योर नहीं है कि कैसे काम करेगा स्पेस में, या कोई पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट्स करने हैं, अपने फ्यूचर डिफेंस सेट्स के इलेक्ट्रॉनिक्स टेस्ट करने हैं, अभी आपको कोई स्पेसिफिक मटेरियल के री एंट्री कैरेक्टरिस्टिक्स देखने हैं तो इसके शायद हीट शील्ड के ऊपर आप वो भी टेस्ट कर पाओ। आजकल एक नया फैशन भी आया है सुपर एजाइल सैटेलाइट्स का, मतलब ऐसे सैटेलाइट्स जो क्विकली अपना ऑर्बिट चेंज कर सके, वो सब एल्गोरिथम्स और वो सब भी आप टेस्ट कर पाओगे इसके ऊपर। सीक्रेटली अगर आपको कोई सैटेलाइट डिप्लॉय करना है बिना किसी को पता लगे शॉर्ट टर्म ड्यूरेशन के लिए, वो भी कर सकते हो। तो काफी स्ट्रेटेजिक यूजेस है इसके। और यूएस ही नहीं, चाइना ने भी अपना स्पेस प्लेन ऑलरेडी फ्लाई कर चुका है। और अगर आप सोमनाथ सर का एंड ऑफ प्रेजेंटेशन देखो तो वो भी इसी के तरफ हिंट करते हैं।
Craft for very specific mission goals.
Specific use और क्या स्पेसिफिक यूज हो सकता है। लास्ट होता है experimental यूज, जहाँ पे अपने स्टार्टअप्स अगर उन्हें कोई स्पेसिफिक डिप्लॉयर्स या बेलाट्रिक्स जैसे स्टार्टअप्स जिन्हें अपने ion engine, electric electric engine test करने हैं, तो वो स्पेस में भेज सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं, वापस ला सकते हैं। ये जो यूएस की स्पेस प्लेन है उसके ऊपर already electron electric ion engine वगैरह के टेस्टिंग हो चुके हैं, तो उस केस में काफी इंटरेस्टिंग हो सकता है ये। पर जैसे मैंने कहा ये होगा तो बहुत महंगा होगा करंट कंडीशन में, जैसे मैंने रेक्स को डिस्क्राइब किया। एनीवेज करंट फॉर्म में ये strategic यूज के लिए ज़्यादा बना है और ना कि वो सब हाइप जो स्पेस एक्स किलर की बन रही है। फ्यूचर पे आते हैं, फ्यूचर डेफिनेटली इंटरेस्टिंग है, पर अभी वार्निंग दे दूं बहुत बड़ी, इसमें जो भी दिखा रहा हूं वो सब श्योर नहीं है कि होंगे, शायद ऐसा भी हो कि इसमें से कुछ भी रियल ना हो, कभी ना हो, तो बहुत बड़े बैग ऑफ सॉल्ट के साथ ये जो भी मैं बोलूंगा वो ले लो। प्राइमरीली तीन काइंड ऑफ इसके सेक्शंस होंगे। एक होगा विंग्ड बूस्टर यानी विंग्ड लोअर बूस्टर, फिर होगा एक air breathing two stage two orbit flight demonstrator, और लास्ट होगा थ्री या two stage vertical stack winged orbiter. ये ऑफिशियल नाम्स नहीं है, ये मतलब डिस्क्राइब कर रहा हूँ मैं क्या है वो। सबसे पहले आते हैं लीस्ट रेलेवेंट पे, जो है एक विंग्ड बूस्टर। ये इमेज आपको हर जगह दिखेगा। इसमें आप देख सकते हो लोअर में एक स्पेस प्लेन टाइप है और उसके ऊपर एक और स्टेज है, और ये नीचे वाला आके लैंड करता है, ऊपर वाला री एंटर करके रिकवर होता है। तो ये काइंड ऑफ हंड्रेड परसेंट Reusable है। पर द थिंग विद दिस इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट के साथ ये है कि दो हज़ार नौ से ये चल रहा है, ये सेम डायग्राम मिल्क होते रहता है। मुझे नहीं लगता ये uh, सबसे ज्यादा पॉसिबल वाला है, क्योंकि हमने इसके एब्सेंट नंबर्स देखे एस सी फाइव हंड्रेड वगैरह जो नहीं सेंस करते हैं। बट एनीवेज अभी आते हैं air breathing T S T O flight demonstrator के ऊपर। आई सीरियसली होप ये प्रोजेक्ट सैंक्शन हो और ये एग्जिस्ट करे, क्योंकि ये इंजीनियरिंग वाइज काफी काफी कूल है। सबसे पहले तो एक टी एस टी ओ है, मतलब टू स्टेज टू ऑर्बिट। इसका फर्स्ट स्टेज जो है वो इसका प्लेन है, एक पूरा एयरक्राफ्ट है ये बहुत बड़ा, और इसका सेकेंड स्टेज जो है वो है उसके ऊपर लगा हुआ रॉकेट। ये कैसे काम करता है समझने के लिए इसके रियर के पास जाना पड़ेगा। इसका रियर जो है वो एक मतलब खतरनाक प्रोपल्शन कैपेबिलिटीज का फ्लेक्स है, यहाँ हर तरह का प्रोपल्शन मिल जाएगा आपको। सबसे पहले बीच में से आते हैं। बीच में जो है वो एक टर्बो रैमजेट है, यानी मोस्ट लाइकली एक ऐसा टर्बोजेट इंजन या टर्बो फैन इंजन जो रैमजेट का भी काम कर सकता है। तो ये टर्बोजेट जो है, ये नॉर्मल जेट इंजन जो है वो इसे प्लेन को टेक ऑफ करने में हेल्प करेगा इनिशियल कंडीशंस में। उसके नीचे है स्क्रैम जेट। आपको मैंने जो एक्सप्लेन किया था स्पेक्स में, वो स्पेक्स में वैलिडेट हो जाएगा स्क्रैम जेट और उसे यूज किया जाएगा यहाँ पे। उसके ऊपर है सेमी क्रायोजेनिक इंजन, तो ये बाद में रॉकेट इंजन जो फायर करेंगे इसमें खुद का फ्यूल और खुद का ऑक्सीडाइजर होगा जो उसे और भी ऊपर लेके जाएगा, और उसके ऊपर है रॉकेट जो फाइनली सेपरेट होगा और पेलोड को डिप्लॉय कर, करेगा। अब हम समझते हैं कैसे काम करेगा। सबसे पहले तो ये नॉर्मल टेक ऑफ करेगा रॉकेट एक एयरप्लेन की तरह। मार्क थ्री तक इसके जो टर्बो फैन टर्बोजेट इंजन है जो भी होगा वो काम करेंगे। मे बी फ्यूचर में कोई कावेरी का डेरिवेटिव होगा, नहीं पता अगर ये प्रोजेक्ट सैंक्शन होता है तो। मार्क थ्री तक उनका काम होगा उसे लेके जाना। उसके बाद ये जो टर्बोजेट का जो पार्ट है वो रैमजेट मोड में जाएगा, तो ये मार्क सिक्स तक रैमजेट्स का काम होगा उसे लेके जाना। फिर जो नीचे के स्क्रैमजेट्स है वो एक्टिवेट होंगे, उसे मार्क नाइन तक लेके जाएंगे।
जो कंफ्यूज्ड है एक मार्क वन मतलब स्पीड ऑफ साउंड। तो जैसे स्क्रैमजेट का फेस खत्म होता है हम होगा हम होंगे करीब 28 किलोमीटर तक, वहां पे बाद में फायर करेंगे रॉकेट्स, वो मार्क नाइन से मार्क ट्वेल्व तक लेके जाएंगे हमें। जब मैं रॉकेट कह रहा हूँ, ये प्लेन का जो रॉकेट इंजन है, ये जो सेमी क्रायो, वो फायर होगा। और जब 50 किलोमीटर के आसपास पहुंचता है ये एयरप्लेन जो है पिचअप मनूवर करेगा और जो ऊपर का जो रॉकेट है उसे सेपरेट करेगा, शायद पिचअप ना करे, और ये रॉकेट फिर लेके जाएगा अपने सैटेलाइट को ऑर्बिट में। इंसेन राइट। और फिर ये प्लेन आके वापस लैंड करेगा। अभी यहाँ पे मैंने अपने थ्री डी मॉडल में तीन दिखाए हैं, पर मुझे नहीं पता कितने होंगे एग्जैक्टली। चाइना वाले ऐसा सिमिलर करने ट्राई कर रहे हैं, उनके इसमें सात वगैरह है, आठ वगैरह है, और अपने कुछ डायग्राम्स में सात वगैरह इंजन दिखे हैं, तो नॉट श्योर कितने होंगे। मैं ये जो ISRO का प्रेजेंटेशन था साइड व्यू, उसके बेस के ऊपर मैंने अपना मॉडल बनाया है। इसकी जो कैपेबिलिटी होगी वो थी two tons to LEO, low earth orbit 300 kilometre, जो उसे PSLV क्लास का बनाता है, तो कोई बहुत हैवी लिफ्ट कैपेबिलिटी नहीं लाएगा ये। पर अगर PSLV क्लास को रिप्लेस करना आता है तो ये जिस कॉन्फ़िगरेशन में डेफिनेटली बहुत ज्यादा सस्ता होना चाहिए PSLV से, रियूजेबल तो होगा ही पार्शियली। एनीवेज आई होप ये एग्जिस्ट करे सीरियसली। नेक्स्ट अप आता है एक RLV का विंग्ड ऑर्बिटर, जिस जिस केस में हम एक एस सी फोर हंड्रेड का स्टेज लेंगे, यानी semi cryogenic engine with four hundred tons of propellant, उसके ऊपर क्रायोजेनिक थर्टी टू वाला, और उसके ऊपर एक प्लेन होगा और वो फ्लाई करेगा और डिप्लॉय करेगा। अब मुझे सीरियसली नहीं पता ये कॉन्सेप्ट क्यों एग्जिस्ट करता है, क्योंकि जैसे मैंने बोला आपको वो प्रॉब्लम्स आ जाते हैं स्पेस शटल वाले, आपका ड्राई मास बहुत होते हैं, आपकी विंग्स वगैरह वेट खा जाते हैं और आप ज्यादा पेलोड डिप्लॉय नहीं कर पाते। और जो इस केस में ट्रू है, आप देखो इस प्रेजेंटेशन डायग्राम में payload to low earth orbit is ten tons और उसका जो टोटल वेट है वो है सत्रह टन, मतलब ऑलमोस्ट छह से सात टन आपका स्पेस शटल का पूरा स्ट्रक्चर ही खा रहा है, इतना सारा ड्राई मास है उसका। तो पेलोड के लिए कुछ बच रहा नहीं है ज्यादा। और इसका फायदा भी क्या है, आपको जो सी थर्टी टू स्टेज है वो आपको डंप करना पड़ेगा मोस्ट लाइकली, क्योंकि आपका बस प्लेन लैंड करेगा। एस सी फोर हंड्रेड को आप अगर आप रियूजेबल बनाते हो तो ठीक है, तो फिर आप बस फेयरिंग रिकवरी कर रहे हो टाइप्स। और यहाँ पे आता है वो RLV किलर। ISRO एक नए रॉकेट के ऊपर काम कर रहा है जिसका नाम है एनजीएलवी। अब एक चीज क्लियर कर दूं, ये जो डायग्राम दिख रहा है ये फाइनल नहीं है, ये बस एक अप्रोच डिफाइन करते हैं नेक्स्ट रॉकेट की तरफ। पर आप देखो तो ये डाल सकते हैं ten tons to geo stationary transfer orbit, तो मतलब इसका जो लोअर कैपेबिलिटीज है वो सत्रह बीस टन के आसपास होगा, उससे भी ज्यादा शायद, क्योंकि इसका जो कॉन्फ़िगरेशन उसमें ज्यादा फ्यूल है वर्सेस वो RLV के कॉन्फ़िगरेशन में। प्लस ये रीयूजेबल है। अगर आप ये प्रेजेंटेशन का ये पार्ट देखो तो वो टारगेट कर रहे one thousand eight hundred dollars पर केजी, जो मतलब बहुत बहुत ज्यादा सस्ता होगा अगर ये हिट कर दे टारगेट तो। बट हाँ, ये एग्जिस्ट नहीं करता है, जब एग्जिस्ट करेगा तभी हम एग्जैक्ट कॉस्ट बता पाएंगे। और ऑफकोर्स ये सब ये सब एनजीएलवी को लेके और RLV के कॉन्सेप्ट्स में भी ये भी इशू है कि क्या गवर्नमेंट फंड करेगी इतने बड़े प्रोजेक्ट्स को। वो अगर हम मैं मेरा ड्रीम टीएसटी हो वो भी ले लो तुम, तो उसका इंजीनियरिंग टाइम और इंजीनियरिंग कॉम्प्लेक्सिटी कितनी ज्यादा है। क्या ISRO कर सकता है? ISRO डेफिनेटली कर सकता है, पर क्या गवर्नमेंट उस तरह की फंडिंग देगी? अगर तुम इसी करंट RLV प्रोग्राम को देखो तो दो हज़ार सोलह में रेक अपना जो हेक्स है वो हुआ था, उसके बाद 2013 में ऑलमोस्ट सेवन इयर्स बाद उसका नेक्स्ट टेस्ट हुआ और सोमनाथ सर ने तभी कहा कि ये प्रोग्राम 20 साल से चल रहा है। मतलब 20 साल ऐसा टाइम जब वो स्पेस शटल फ्लाई करता था, उस टाइम पे वो स्पेस शटल सुप्रीमेसी की वो थिंकिंग थी। क्या ये फ्यूचर RLV प्रोग्राम्स बनेंगे? मेरे को तो नहीं लगता ऑनेस्टली, मतलब ओपिनियन वाइज दूं तो मुझे तो लगता है ये जो RLV का फर्स्ट फेज होगा उसके बाद ये प्रोग्राम शायद अबंडन हो। strategic व्हीकल तो कंटिन्यू होगी, अभी शायद GSLV मार्क थ्री पे फ्लाई कर रहे हैं, वो सेम व्हीकल को और कोई रॉकेट के ऊपर फ्लाई कर सकते हो फ्यूचर में। सॉरी GSLV मार्क टू के ऊपर अभी फ्लाई कर रहे हैं और कोई रॉकेट पे भी कर पाएंगे अगर चाहते हैं तो। तो हाँ, करंटली RLV प्रोग्राम एक लो प्रायोरिटी प्रोग्राम लगती है। तो आपका क्या थॉट्स है RLV प्रोग्राम के ऊपर? क्या हाइप में आप भी डूब गए या आप थोड़े रियलिस्टिक हो, आपको क्या लग रहा है? ज्ञान की गरीबी सबसे बड़ी, जय हिंद जय भारत। हो सके तो अगर आप थोड़े फाइनेंशियली केपेबल हो, थोड़े आ, मतलब वेस्ट करने के लिए पैसे आपके पास, तो आ, और आप फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहते हो चैनल को, तो आप ज्वाइन बटन दबा सकते हो। और आपको और भी सस्ते में करना है तो buy me a coffee का लिंक है, वहां पे ईयरली मेंबरशिप लेना, मंथली मत लेना, मंथली महंगा है, ईयरली ले लो, सस्ता पड़ेगा यूट्यूब मेंबरशिप से, कट वहां छोटा है। तो हाँ बस। Special thanks to Manoharan, Kartikeya Deval, Putla Chaitanya, Jayam Sharma, Rohit Suvarna, Narayan Prasad, Pradeep Mohandas, Tanmay Deshpande, Nishant Kumar, Vishal Barot, Pallav Ranade, hydrating, Krupal Patel, Chris Nair, Nishant Prajapati, Shaunak Perni और निसर्ग मानकड़।